ये दोस्तों मैं आपको आज बुध ग्रह के बारे में जानकारी देता हूँ, किस प्रकार से बुध ग्रह क्या क्या उसका प्रक्रिया होते रहता है। दोस्तों ऐसे देखा जाए कि सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह किसे कहा जाता है? सबसे निकटतम ग्रह बुध को कहते हैं, लेकिन सबसे दूर ग्रह बृहस्पति को कहते हैं। बुध ग्रह सबसे निकटतम होने के कारण सूर्य के यह सबसे गर्म ग्रह भी कहे जाते हैं। साथ साथ में बात किया जाए कि यहाँ कितने दूर है सूर्य से, सूर्य से दूरी नापा जाए तो अंठावन मिलियन किलोमीटर दूर है यहाँ बुध ग्रह। अगर इसे व्यास के हिसाब से नापा जाए तो कितने पड़ेंगे दूर बुध ग्रह, लेकिन यह दूर के साथ साथ इसके पूरे व्यास की नापा जाए तो हाँ चंद्रमा से थोड़ा सा बड़ा होंगे, यानी कि सौरमंडल के सबसे छोटे ग्रह होते हैं। लेकिन दोस्तों मंगल ग्रह पर बसाने के लिए इंसानों का बहुत ही प्रयास किया जा रहा है, लेकिन क्या बुध ग्रह पर बसाने का अगर प्रयास किया जाए, संभावना देखा जाए तो क्या हो सकता है, वहाँ पर वायुमंडल नहीं होने के कारण ऐसा जीवन वहाँ पर जिंदगी में कभी भी संभव नहीं है। लेकिन देखा जाए कि बुध ग्रह का खोज कैसे हुआ है, किस प्रकार से हुआ है, ऐसे तो वैज्ञानिक का कहना है कि इसका उल्लेख आज तक मिला ही नहीं है, लेकिन एक रिसर्च से पता चला है कि सुमेर निवासी का कहना है कि तीन हजार ईस्वी पूर्व में ही बुध ग्रह के बारे में उल्लेख किया गया है। लेकिन इस पर गर्म कितने होते हैं बुध ग्रह, वहाँ का वातावरण कितने गर्म रहते हैं और कितने ठंड रहते हैं। दिन के समय में बहुत ही गर्म मात्रा में रहते हैं, वहाँ पर टेम्परेचर रहता है तापमान, लेकिन रात के समय बहुत ही ठंडे पड़ते हैं। को परिणाम के हिसाब से देखा जाए तो कितना है पृथ्वी के हिसाब से अठारहवां भाग बुध है, लेकिन कितने व्यास है बुध ग्रह का, बुध का व्यास चार हजार आठ सौ अस्सी किलोमीटर है। अगर आपको कहीं बुध ग्रह को देखने का इच्छा होगा कि किस प्रकार से हम बुध ग्रह को देख सकते हैं पृथ्वी से, तो जिस समय सूर्य निकलते हैं उससे दो घंटे पहले आप आकाश में तारा की तरह आपको टिमटिमाते हुए नजर आएंगे बुध ग्रह, उसके पहले कभी भी नजर नहीं आते हैं, यानी कि पूर्ण रूप से देखा जाए तो भोर के समय में।